नाइस फ्रूट फॉर्म में आपका सौगत है यह हम आम की कटिंग करने जा रहे हैं एक-एक फूट की कटिंग है और यह हम आपको बताएंगे यह है रतन सौप्रवाईजर यह 3G कटिंग चालो है हमारी यह पहले हम यहाँ पर फ्रूट की कटिंग करे दें यहाँ पर उसके बाद में एक-एक फूट की कटिंग हो चुकी है यहां पर उसके बाद में तीन ब्रैंच निकल गए हैं यह तीन ब्रैंच की एक एक फूट पर कटिंग करना है रतन अब दिखाईए आप फैरो यह ब्रैंच इधर है जी यहाँ पर ब्रैंच है गच्ची बोलेंगे से हम यहाँ पर गच्ची है तो एक दो इंच उपर या एक दो इंच नीच आएगी तो हम गच्ची पर से ही कट करेंगे गच्ची से उपर आदा इंच पर कट करेंगे क्रोस कटिंग यां पर बरबर ले लिए और यह कटिंग हो गई इसका माप लकडी का एक फुट का यह एक फूट पर आ गए गच्छी यहां पर कटिंग हो जाएंगे यह थोड़ा दो इंच उपर जा रहा है गच्ची तो उसको हम गच्ची के पास से ही कटिंग करेंगे उसकी क्रॉस कटिंग हो जाएंगी बेस्ट जजाकल यह फर्स ब्रैंच के हो गई तीन ब्रैंच इसमें से थे हम एक फूड़ पर कट करने के बाद में उसको आगे तीन तीन ब्रैंच जिस निकल गए यह उसकी कटिंग चलो है हाँ नीचे आओ रतन नीचे आओ किते दो गच्ची है ना दो गच्ची के उपर से चाओ बस तीन इंच नीचे आ रहे हम यहाँ पर यहाँ पर हम खली गया खली गच्ची हाँ यहाँ पर हम गच्ची के ओके बेस्ट यह पर लेओ हाँ यहां पे भी तीन चार इंच ऊपर जा रहा है पर हम गच्छी पास सही कट करना है तो हम नीचे आएके कट कर रहे हैं उसको और एक ब्रैंच इस है यहां पर आव रतन यह एक है नीचे आओ हाँ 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 यहां है तो है तो हाँ तो यह हैं तो यहां अश्ति च्वाइक बाद लगाओ अश्ति कि अच्छी पेसे कट करो ओके यह रही नीचे लिलो उसको बेस्ट कि अच्छी बिल्कुल बिल्कुल वो थोड़ा स्ट्रॉंग ब्रैंच देखे वह हिसाब से डिसीजन लिलो कि नीची का ब्रैंच मत कट करो कम कुवत है हाँ वह आ रहा है तो बिल्कुल ले लो इसको यह थोड़ा हम ने कट करें क्योंकि इसका डाली भी बड़ी नहीं और यह ताखत में कम है इसलिए इसको छोड़ दिये उसको बड़ने तक बाद